Hello and what's up guys, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल the math बनी में। आज हम लोग Exercise 2G के solution को आगे बढ़ाते हुए, ठीक है, और ये एक्सरसाइज जो कि बर्नौलीज इक्वेशन का है, ठीक है, तो हम क्वेश्चन नंबर 1 से 16 तक सॉल्व कर चुके थे, ठीक है, 16 तक सॉल्व कर चुके थे। अब हम 17 के आगे का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है, Exercise 2G का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 17 में। क्वेश्चन नंबर 17 में देखिए हमें दिए रखा है d by d x minus x y is equal to x cube y square. हाँ, तो ये क्या है, ये बर्नौली इक्वेशन है, क्योंकि यहाँ पर ये वाई का फंक्शन दिख रहा है, ठीक है, ये लीनियर Differential इक्वेशन नहीं है। तो यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन में जैसे कि हमें मालूम है जो कि क्यू, क्यू की जगह पर जो भी हमें वाई का फंक्शन दिखाई दे रहा हो, यहाँ पर वाई स्क्वायर दिखाई दे रहा है, हम क्या करेंगे पूरे क्वेश्चन को वाई स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करने पे हमें मिल जाएगा इतना, ठीक है। अब हम सेकेंड स्टेप में क्या करते हैं कि डी बाई डी एक्स के बगल में जो भी वाई का फंक्शन होता है, यहाँ पर वन बाई वाई दिख रहा है, उसको हम क्या करते हैं लेट कर लेते हैं। हमने लेट किया, लेट करके हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। यहाँ पर हमें एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, हमने यहाँ एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया तो हमें कुल मिला के इतना मिल गया। फिर हम क्या करेंगे, सारा वैल्यू पुट कर देंगे इसमें, तो हमें मिल जाएगा ये वाला इक्वेशन, ठीक है, जो कि है minus d z by d x minus z x is equal to x cube. इसमें से हम माइनस हटाएंगे d z by d x से, तो माइनस से क्या करेंगे पूरे इक्वेशन को गुना कर देंगे, तभी लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट हो चुका है। तो हम लीनियर इक्वेशन के फॉर्मेट से, इस वाले फॉर्मेट से, जेड वाले फॉर्मेट से इसको कंपेयर करके पी का वैल्यू और क्यू का वैल्यू निकाल लेंगे भाई। फिर उसके बाद हम ई का वैल्यू, कहने मतलब है इंटीग्रेटिंग फैक्टर का वैल्यू निकालेंगे, e power integration of P d x कर देंगे, पी का वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर जो कि हम निकाले थे। तो p का वैल्यू था x, इंटीग्रेशन ऑफ x हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, यानी कि इंटीग्रेटिंग फैक्टर यही हो गया हमारा e power x square by two. अब जनरल solution निकालेंगे, यहाँ से हम जनरल solution निकालेंगे, जो कि फॉर्मूला होता है यहाँ पर इंटीग्रेटिंग फैक्टर को हम गुना करते हैं इक्वेशन जिस पे लीनियर हो रहा होता है। यहाँ पर इक्वेशन हमारा जेड पे लीनियर हो रहा है, इसलिए हमने जेड से क्या किया, गुना कर दिया इंटीग्रेटिंग फैक्टर को, है ना। देखिए ना जेड से क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पर, देखिए एक मिनट, यहाँ पर जेड पर क्या है, लीनियर है ना, जेड पे लीनियर है, तो इसलिए हम क्या करेंगे इसको जेड से मल्टीप्लाई करेंगे इस इंटीग्रेटिंग फैक्टर को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, is equal to minus is equal to P, ठीक है, पी का वैल्यू माइनस एक्स क्यू था, हमने पुट किया है ना, ये फॉर्मूला ही ना होता है। ये राइट साइड में हम क्या डालते हैं, integration of P into I F है ना, sorry Q into I F, तो क्यू का वैल्यू हमने माइनस एक्स क्यू निकाला था, है ना, ठीक है, integration of q into I F with respect to x क्या करना है, इंटीग्रेट कर देना है। क्यू का वैल्यू माइनस एक्स क्यू था, हमने पुट कर दिया। इंटीग्रेटिंग फैक्टर का value e power x square by two था, वो भी पुट कर दिया। अब इंटीग्रेट करना बाकी है इसका, हम इंटीग्रेट करेंगे इसको, हाँ, ठीक है। पहले तो इसका माइनस क्यू, हम माइनस हम देखिए यहाँ से ले आ सकते हैं बाहर, माइनस बाहर ले जाएंगे, ठीक है, है ना। देखिए माइनस है, पावर थ्री है, तो तीन बार माइनस को गुना किया तो माइनस ही नहीं रहेगा, तो माइनस तो बाहर आएगा ही ना, तो माइनस बाहर आएगा। फिर हम देखेंगे कि ई पावर जो एक्स स्क्वायर बाई टू है उसको हमें लेट करना ही सही रहेगा, तो इसलिए हम इसको लेट करके आगे सॉल्व करेंगे। इसको हम क्या करेंगे कि एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे, जो कि फिर डिफ्रेंशिएट करने पे मिल जाएगा। देखिए वन बाई टू तो बाहर ही रह जाएगा, कांस्टेंट है, हम एक्स स्क्वायर का करेंगे डिफ्रेंशिएट मिल जाएगा two x power two minus one. इसको आगे सॉल्व करके हम एक्स भी ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ से टू और टू तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एक्स मिलेगा ही ना, क्योंकि यहाँ पर x power minus one, sorry x power one बचेगा, ठीक है। तो एक्स पावर वन को हम एक्स भी लिख सकते हैं ना, ठीक है। और इधर तो d t by d x आ जाएगा और नीचे भी d t by d x G T लिख दिया गया है। सारा वैल्यू हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे, ठीक है। हम सारा वैल्यू क्या करेंगे इसमें पुट कर देंगे, ठीक है। तो हमें ये वाला मिल जाएगा इक्वेशन, ठीक है। यहाँ से हमें, हम देख सकते हैं कि टू को हम बाहर ला सकते हैं, तो हमने बाहर ले आया। फिर बचेगा अंदर क्या, टी बचेगा और इंटू ई पावर टी बच जाएगा, ठीक है। काट छाट करने पे एक्स एक्स क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा ना। एक्स क्यूब को हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हमने क्या किया, एक्स क्यूब को, एक्स क्यूब को एक्स स्क्वायर अलग कर दिया, इंटू एक्स कर दिया, तो एक्स स्क्वायर को हम टी इंटू टू पुट कर सकते हैं, यहाँ से वैल्यू निकाल सकते हैं एक्स स्क्वायर का, टी इंटू टू पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें टी इंटू टू पुट किया, यानी कि टू टी पुट किया, वही एक्स को एच टी छोड़ दिया, जो कि बाद में D T by D x का यहाँ से देखिए वैल्यू निकालेंगे डी एक्स का, तो डी टी बाई एक्स हो जाएगा ना, तो डी टी बाई यहाँ से यहाँ लिखा गया, फिर एक्स एक्स क्या है, कैंसिल आउट हो गया, है ना। तो ये तो समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, integrating by integration by part से इसको हम सॉल्व करेंगे, क्योंकि यहाँ पर दो दो फंक्शन है। इसको पहले तो आईलेट की अकॉर्डिंग देख लेंगे कि ये अरेंज्ड है कि नहीं, तो एक्सपोनेंशियल फॉर्म क्या लास्ट में होता है, यहाँ पर है, यानी सही है। आगे चलते हैं इसको सॉल्व करने पे। पहला फंक्शन हम क्या करते हैं, एच छोड़ देते हैं, दूसरे को इंटीग्रेट करते हैं, फिर माइनस का साइन लगाते हैं, फिर इंटीग्रेट का साइन लगाते हैं, फिर क्या करते हैं, पहले फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करते हैं, फिर दूसरे फंक्शन को क्या करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं, फिर लास्ट में इसको हम इंटीग्रेट करेंगे पूरे को, ठीक है। तो ये पूरे को इंटीग्रेट करने पे हमें मिल जाएगा इतना, ठीक है। फिर हम सारे को जैसे सॉल्व कर सकते हैं, चाहे तो ई पावर टी को कॉमन ले सकते हैं या फिर छोड़ सकते हैं, बाद में हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब देखिए लेफ्ट साइड में हम किसको कैरी करके ले चल रहे थे, इसको ना, इसी को ना हम इक्वल करके ले चल ले चल रहे थे। और देखिए यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि जे जेड का वैल्यू की जगह वन बाई वाई कैसे आया, तो कुछ नहीं, हम ऊपर जो लेट किए थे ना z is equal to one by y, तो पुट करेंगे भी ना, यहाँ की क्या z is equal to one by y लेकर चल रहे थे, वापस हमने पुट किया था इसलिए इतना आ गया है। अब इसको हम नीचे लेंगे, इतना, इतना इसी को ना हम सॉल्व किए, इतना इज इक्वल टू इतना सॉल्व किए थे, तो इतना इज इक्वल टू अब ये जो हम लिखे हैं उतना लिख सकते हैं, ठीक है, इतना इज इक्वल टू इतना लिखेंगे, है ना, जो कि हमने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। आगे चलते हैं, इसको हम सॉल्व करते, कर सकते हैं, e power x square by two से कैंसिल आउट कर सकते हैं इसको और इसको, ठीक है। तो कैंसिल आउट करेंगे और इसी वन से क्या गुना जाके हो जाएगा, तो कुल मिला के हमें इतना मिल जाएगा। हम चाहें तो वाई को भी फिर अगले टर्म में ले सकते हैं, या फिर चाहें तो इसको यहीं तक छोड़ दे सकते हैं, ये भी हमारा आंसर हो सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चाहे तो इससे भी लिख सकते हैं, ये भी हमारा आंसर हो सकता है, ये भी हमारा सॉल्यूशन हो सकता है, ठीक है। और चाहें तो इसको आगे भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने इसको क्या किया, लेफ्ट साइड ले आया और इसको भी लेफ्ट साइड ले आया, तो सब क्या गया निगेटिव हो गया है ना, सब निगेटिव हो गया। अब देखिए यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि, या फिर देखिए पहली बात तो ये आप यहाँ तक भी छोड़ देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ये भी आपका सॉल्यूशन है, लेकिन आगे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि माइनस कॉमन ले सकते हैं, तो माइनस कॉमन लेने पर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस टू हो गया, जो कि हमने नीचे लिखा है। अब देखिए माइनस कॉमन ले लेंगे तो माइनस माइनस तो प्लस ना हो जाएगा, दोनों क्या हो जाएगा कैंसिल आउट होकर प्लस हो, जो कि हमने यहाँ लिखा है प्लस कर दिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो है इसको भी पॉजिटिव कर सकते हैं, पूछे कैसे, हम ये माइनस माइनस सी वन की जगह दूसरा कांस्टेंट हम लेट कर सकते हैं। हमने minus c one is equal to हमने यहाँ सी टू ले लिया है, तो जाके भी ये भी क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, ठीक है। ये भी हमारा आंसर हो सकता है, ठीक है। चाहे तो ऊपर तक, ऊपर वाले तक भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ भी छोड़ सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम आते हैं एटी नंबर क्वेश्चन में, हमें दे रखा है d y by d x is equal to x cube y cube minus x y. यहाँ पर इसको हम सॉल्व करने के लिए इस एक्स वाई को हम लेफ्ट साइड ले आएंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं हम कि ये बर्नौलीज इक्वेशन है, यहाँ पर क्योंकि क्यू के जगह पे क्या है, वाई का फंक्शन दे रखा है, यानी कि बर्नौलीज इक्वेशन है। इसको सॉल्व करने के लिए हम जानते हैं क्या करते हैं कि जो क्यू के जगह पे वाई का जो भी फंक्शन है पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर देते हैं उससे, तो हमें, हम भी वही से करेंगे, वाई क्यू से पूरा को डिवाइड कर देंगे तो मिल जाएगा हमें d y by d x into one by y cube, और इधर मिल जाएगा एक्स बाई वाई स्क्वायर, इधर इक्वल टू एक्स क्यू मिल जाएगा। अब हम क्या करते हैं नेक्स्ट स्टेप में कि जो भी d y by d x के बगल में जो भी वाई का फंक्शन दिख रहा होता है उसको क्या करते हैं कि लेट कर लेते हैं। वन बाई वाई स्क्वायर को हम यहाँ क्या करेंगे, लेट कर लेंगे, है ना। तो लेट करेंगे और उसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे हम एक्स के रिस्पेक्ट में। देखिए y one by y square, इसको हम y, y power minus two भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको हम इसको डिफ्रेंशिएट करने में क्योंकि आसानी होगी इसलिए हमने ऐसा कर दिया, ठीक है। अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो हमें मिल जाएगा कुल इतना minus two into y power minus two minus one d y by d x is equal to d z by d x, ठीक है। यहाँ से हम इसको सॉल्व करेंगे तो वाई पावर माइनस थ्री हो जाएगा, और नेक्स्ट स्टेप में हम इसी को नीचे भी ले आ सकते हैं, तो नीचे ले आएंगे तो minus two by y cube into d y by d x equal to d z by d x हो जाएगा। अब हम चाहें तो d y by d x into one by y cube का वैल्यू निकाल सकते हैं, माइनस टू जो है इसको इधर लाएंगे तो माइनस वन बाई टू हम लिखेंगे, ठीक है। और हम ये सारा वैल्यू क्या करेंगे, देखिए इसमें हम पुट कर सकते हैं ना, इसमें पुट करेंगे, ठीक है। हमने क्या किया अभी इसका वैल्यू निकाल लिया है, ठीक है। इसका वैल्यू क्या किया, लेट किया है, सारा वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। तो पुट करने पे देखिए क्या मिलेगा, देखिए d y by d x into one by y cube है ना। हमने यहाँ क्या लिया था, Minus one by two d z by d x, ठीक है, यहाँ पुट किया, ठीक है। और क्या किया था यहाँ पर, लेट किया था one by y square is equal to z let किया था, देखिए सेलेक्ट नहीं हो रहा, हाँ one by y square is equal to z let किया था, यहाँ हम कर देंगे पुट, तो मिल जाएगा z x is equal to x cube. आगे चलते हैं, इसको आगे हम सॉल्व करेंगे फर्दर। यहाँ पर हम क्या करेंगे कि देखिए इसका जो कोएफिशिएंट होता है वन बनाना होता है, इसलिए माइनस टू से पूरे इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इधर मिल जाएगा माइनस टू जेड एक्स, इधर मिल जाएगा माइनस टू एक्स क्यूब। आगे चलते हैं, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लीनियर इक्वेशन है और लीनियर इक्वेशन के फॉर्मेट से जेड पर लीनियर, जेड पर लीनियर है ना, ये जेड पर जो भी लीनियर वाला जो फॉर्मेट होता है, जो कि ये होता है, हम इसे कंपेयर कर देंगे तो मिल जाएगा हमें पी का वैल्यू, क्यू का वैल्यू। फिर हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल सकते हैं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर इस जो फॉर्मूला है इसे हम पुट कर देंगे तो मिल जाएगा हमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर। पी का वैल्यू निकाले थे माइनस टू एक्स पुट कर देंगे यहाँ पर, देखिए यहाँ पर डी एक्स के रिस्पेक्ट में हमने इंटीग्रेट किया है। माइनस टू को बाहर ले आएंगे, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, और इसको हम आगे सॉल्व करेंगे, टू से टू क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा हमारे पास माइनस एक्स स्क्वायर। फिर हम जनरल इक्वेशन, जनरल solution निकालेंगे इसका। जिस इक्वेशन जिस पर लीनियर हो रहा होता है उसे हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर को मल्टीप्लाई कर देते हैं। यहाँ पर जेड पर लीनियर हो रहा था इसलिए हम जेड से मल्टीप्लाई किए इंटीग्रेटिंग फैक्टर को। Is equal to x into integrating factor करना है विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, क्या करना है, इंटीग्रेट कर देना है। आगे चलते हैं, यहाँ पर हम क्यू का वैल्यू पुट किए हैं, एक इंटीग्रेटिंग फैक्टर का वैल्यू पुट किया है, ठीक है, इधर भी हमने जेड का वैल्यू पुट किया जो कि हमने लेट किया था वन बाई वाई स्क्वायर है ना, और इंटीग्रेटिंग फैक्टर का वैल्यू इधर भी पुट कर दिया है। इसको आगे हम सॉल्व कर सकते हैं, माइनस टू को बाहर ले आ सकते हैं, और क्या कर सकते हैं कि देखिए ई पावर जो माइनस एक्स स्क्वायर है इसको हम लेट करेंगे तभी सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। माइनस एक्स स्क्वायर को हम क्या किए, लेट कर लिए। आगे हम इसको डिफ्रेंशिएट कर, कर सकते हैं, ठीक है। पहले तो हम देखिए ये जो माइनस एक्स स्क्वायर दिख रहा है, ठीक है, इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में, मिल जाएगा हमें माइनस टू एक्स, इधर मिल जाएगा d t by d x मिल जाएगा। हम सारा वैल्यू क्या करेंगे, पुट कर देंगे इसमें, तो हमें मिल जाएगा ये वाला इक्वेशन, ठीक है। देखिए एक्स क्यू को हमने x minus x, x square को लेट किया था, ठीक है, तो एक्स क्यू को हम एक्स स्क्वायर गुना एक्स लिख सकते हैं ना, और एक्स स्क्वायर का वैल्यू हम यहाँ से पुट कर सकते हैं, माइनस टी पुट कर सकते हैं यहाँ से, तो हमने यहाँ किया, ठीक है। एक एक एक्स जो बच गया है उसको एक एक, एक एक्स को हमें ऐसे ही रख देंगे, ठीक है, आगे जाके वो कैंसिल आउट होगा ही। ई पावर माइनस एक्स स्क्वायर को हम ई पावर टी लिख सकते हैं क्योंकि हम minus x square equal to t हम ले लिए हैं, ठीक है। आगे देखिए हम यहाँ डी एक्स का वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है, डी एक्स का वैल्यू यहाँ से हम निकाल लेंगे d t by minus two x, ठीक है, d t by minus two x कहिए या फिर minus d t by two x के दोनों बराबर चाहिए, माइनस ऊपर लगाइए माइनस नीचे लगाइए, दोनों बराबर चीज़ है, ठीक, जो हम, जो कि हमने यहाँ किया है। अब देखिए यहाँ क्या करेंगे हम कि देखिए एक्स और एक्स तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी कि एक माइनस जो बाहर बच जाएगा, ठीक है। और ये टू है, ये भी टू क्या कैंसिल आउट हो जाएगा, कुल मिलाकर माइनस ही बाहर बचेगा, अंदर क्या बच जाएगा, इधर टी बच जाएगा और इधर का ई पावर टी बच जाएगा और ये डी टी बच जाएगा, ठीक है। इसको हम आगे सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्व करने के लिए हम इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स यूज करेंगे और पहले तो आईलेट यूज करके इसको अरेंज कर लेंगे। तो देखेंगे हम कि एक्सपोनेंशियल फॉर्म क्या लास्ट में होना होता है आईलेट के अकॉर्डिंग, तो लास्ट में था ही, तो वो करना की ज़रूरत नहीं है। इंटीग्रेटिंग बाई पार्ट्स से हम क्या करेंगे, इसको आगे सिर्फ सॉल्व करेंगे। तो यहाँ हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स लगा देंगे। इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स हम क्या करते हैं कि पहले को एज इट इज करते हैं, दूसरे को इंटीग्रेट करते हैं, माइनस का साइन लगाते हैं, इंटीग्रेशन का साइन लगाते हैं, फिर पहले का डेरिवेशन, फिर दूसरे का इंटीग्रेशन, फिर नेक्स्ट स्टेप में हम इसको भी इंटीग्रेट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा ई पावर टी, है ना। ये देखिए यहाँ पर माइनस था, ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पर माइनस था, इधर भी माइनस था, तो ब्रैकेट तोड़ेंगे तो ये प्लस हो जाएगा ना, ये प्लस हो जाएगा और इधर तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। आगे इसको हम सॉल्व करेंगे, देखिए, और इम्प्लाई जेड करके दोनों साइड का टर्म लिख देते हैं। लेफ्ट साइड का टर्म हमारे पास क्या था, देखिए one by y square into e power minus x square था, जो कि यहाँ हम क्या करेंगे लिख देंगे। हमने यहाँ लिख दिया है, ठीक है, लेफ्ट, लेफ्ट साइड का टर्म और राइट साइड का टर्म, ठीक है, हमने वो भी लिख दिया है। साथ में टी का वैल्यू जो हमने लेट किया था वापस हमने पुट कर दिया है। टी का वैल्यू हमने लिया था माइनस एक्स स्क्वायर, जो कि हम यहाँ पुट कर दिए हैं, ठीक है। पुट करने पे हमें कुछ ऐसा ट्रांसफॉर्म होकर इक्वेशन मिल जाएगा। अब यहाँ से हम कटिंग छटिंग करेंगे भाई, देखिए यहाँ से माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। और हम चाहें तो देखिए e power minus x square है, जो उसको भी कैंसिल आउट कर सकते हैं, यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ भी कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये सी से मल्टीप्लाई होने पे ऐसा कुछ दिखेगा, है ना, जो पावर नेगेटिव था पॉजिटिव हो जाएगा ना, ठीक है। और इधर देखिए एक्स स्क्वायर बचा और इधर क्या बच गया, कैंसिल आउट हो गया, वन बच गया, तो हमने यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस वन लिख दिया है। और नेक्स्ट स्टेप में हम चाहें तो देखिए यहाँ तक भी छोड़ सकते हैं, आगे भी चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया कि वाई स्क्वायर को इस वाले से पूरे से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमें मिल गया कुछ इतना, ठीक है। और ये हमारा क्या होगा, सॉल्यूशन हो गया। आप चाहें तो ऊपर तक भी छोड़ सकते थे, यहीं तक कोई दिक्कत नहीं था, है ना, यहीं तक छोड़ सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं नाइनटीन नंबर क्वेश्चन में। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन में हमें दिया रखा है x cube y cube plus x y into d y equal to d x दिया रखा है। इसका देखिए पहले तो हम क्या करेंगे, d y by d x को अलग करेंगे, है ना। डी एक्स को हम क्या करेंगे, इधर ले आएंगे और ये बस इस वाले टर्म को इधर ले आएंगे, तो हम, हमें कुछ कुल मिलाकर इतना मिल जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, हम देख सकते हैं यहाँ से कि इसको सेपरेट करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। अगर ये न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर बना दें और डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर बना दें तो हमारा काम हो जाएगा। इसलिए हमने क्या किया, इसको अरेंज कर दिया, ठीक है, उल्टा पुल्टा कर दिया, कहने का मतलब है d x by d y कर दिया है ना, इसको ऊपर ले चले गए, ठीक है, इसको ऊपर ले चले गए तो ये हमें कुछ ऐसा मिल गया है। अब यहाँ से आसानी से हम इसको अलग कर सकते हैं। हम d x by डी वाई के बगल में क्या एक्स का टर्म लिखना जरूरी है, तो एक्स का सिंगल टर्म क्या है, यही ना है, है ना, सिंगल डिग्री वाला, तो उसको बगल में लिख लेंगे, तो ये इधर लाएंगे इसको तो नेगेटिव हो जाएगा। राइट साइड में क्या बचा हमारे पास, एक्स क्यूब वाई क्यूब बच गया है। अब देखिए हमारा यहाँ जो लिखे हैं इतना x d x by d y minus x y is equal to x cube y cube, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है ही नहीं, है ना, क्योंकि क्यू के स्पेस पे देखिए हमारा जो न्यूमरेटर में क्या दिख रहा है वाई, है ना, तो यहाँ पर सिर्फ वाई का फंक्शन होना चाहिए था, एक्स का फंक्शन बिल्कुल नहीं होना चाहिए था, बट यहाँ पर हमें एक्स का फंक्शन दिख रहा है, ठीक है, एक्स का फंक्शन नहीं होना चाहिए था, ऊपर वाले का फंक्शन नहीं होना चाहिए था जो कि है, इसलिए क्या है कि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन नहीं है, ये reducible to linear differential equation है, यानी कि हम इसको लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में रिड्यूस करेंगे। ये क्या है, बर्नौलीज इक्वेशन है, यानी कि इसको कहते भी हैं, ठीक है। दो चीज़ आप कह सकते हैं, या तो बर्नौली इक्वेशन भी कह सकते हैं या reducible to linear differential equation भी कह सकते हैं, ठीक है। तो क्या है, reducible to linear differential equation है, इसको हम क्या करेंगे कि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में रिड्यूस करेंगे। तो रिड्यूस करने के लिए सबसे पहली बात तो ये देखिए हमें एक्स क्यूब क्या नहीं होना चाहिए था, तो इसको हम हटाएंगे ना, तो हम क्या करेंगे पूरे इक्वेशन को एक्स क्यूब से डिवाइड कर देंगे। तो डिवाइड करने पे हमें मिल जाएगा one by x cube into d x by d y minus y by x square equal to y cube, ठीक है। अब देखिए हमें जैसा कि मालूम है नेक्स्ट स्टेप हम क्या करते हैं बर्नौलीज इक्वेशन में कि d x by d y जो भी यहाँ पर दिया रखा होता है एक्स पर लीनियर यानी कि ना है, मतलब एक्स पर लीनियर तो नहीं है, मान के चल रहे हैं, ठीक है, बर्नौलीज इक्वेशन पे कि देखिए तो बगल में हमें जो भी एक्स का फंक्शन दिख रहा होता है उसको हम क्या करते हैं लेट कर लेते हैं, d x by d, d x by d y लेके चल रहे हैं ना, तो यानी कि एक्स का फंक्शन यहाँ पर जो भी दिख रहा होता है उसको हम क्या करेंगे लेट कर लेंगे। यहाँ पर मैं वन बाई वाई स्क्वायर दिख रहा है एक्स का फंक्शन, तो इसलिए हम one by y, one by x square थोड़ी दिख रहा है, इसलिए वन बाई एक्स स्क्वायर को हम क्या करेंगे कि लेट कर लेंगे। यहाँ पर हम one by y square, one by x square को क्या किए जेड मान लिए हैं। अब हमें देखिए हमें y के रिस्पेक्ट में क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो सबसे पहले देखो वन बाई एक्स स्क्वायर को हम एक्स पावर माइनस टू भी लिख सकते हैं, इतना लिख सकते हैं। अब हम इसको आसानी से डिफ्रेंशिएट कर देंगे। हमने इसको क्या किया, डिफ्रेंशिएट किया y के रिस्पेक्ट में, हमने इसको क्या किया y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया। तो डिफ्रेंशिएट करने पे हमें मिल जाएगा माइनस टू एक minus two into x power minus two minus one, ठीक है। फिर चेन रूल अप्लाई करके उसको फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो मिल जाएगा हमें d x by d y, और इधर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो मिल जाएगा d z by d y. अब देखिए इसको हम सॉल्व करके एक्स पावर माइनस थ्री लिख सकते हैं, और फिर एक्स पावर माइनस थ्री अगर है तो नीचे जाएगा तो एक्स पावर थ्री हो जाएगा, जो कि यहाँ पर हमने लिखा है minus two into x power minus two upon x power three, minus two तो ऊपर था ही, ठीक है, into d x by d y. तो एज it is रह गया है, और इधर भी ये एज it is रह गया है, ऊपर वाले जैसा था वैसे ही नीचे भी आ गया है। अब देखिए हमें ज़रूरत है इसी, इसी को ना हमें हटाना है, तो d x by d y into one by x cube को क्या करना है, रिप्लेस करना है, तो इसका वैल्यू भी तो निकालना होगा यहाँ से। तो यहाँ से हम इसका वैल्यू निकाल सकते हैं, इस माइनस टू को क्या कर सकते हैं, रा-, राइट साइड ले आ सकते हैं, तो माइनस टू उधर जाएगा तो कुछ इस तरह मिल जाएगा हमें minus one by two into d z by d y, ठीक है। अब हम वैल्यू क्या कर देंगे, ये वाला पुट कर देंगे, जो, जो कि हमने जो जितना भी सब्सटीट्यूशन यूज किया है, लेट किया है, डिफ्रेंशिएट किया है, हम यहाँ पर, अ, अ, इसका प्रॉपर वैल्यू क्या कर देंगे, पुट कर देंगे, वन बाई एक्स स्क्वायर का पुट कर देंगे और इधर इसका वैल्यू पुट कर देंगे, तो हमारा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। फिर हम आसानी से उसको सॉल्व कर सकेंगे लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन मान के। तो यहाँ पर हमने पुट किया वैल्यू तो हमें मिल गया कुल इतना, ठीक है, minus, minus one by two into d z by d y, minus y z equal to y cube. यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको माइनस वन बाई टू को हटाना है तो माइनस टू से पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे, तो सॉरी मल्टीप्लाई कर देंगे, तो मल्टीप्लाई करने पे हमें मिल जाएगा कुल इतना, ठीक है। अब हम इसको आसानी से linear differential equation, Z, Z पर लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन जिसे हम देख सकते हैं, इसलिए जेड वाले फॉर्मेट से, अ, लीनियर डिफरेंशियल जो कि जेड पे फॉर्मेट, फॉर्मेट होता है, ठीक है, उस पर हम क्या कर देंगे, कंपेयर कर देंगे, तो उससे कंपेयर करने पे हमें मिल जाएगा P is equal to two y और क्यू मिल जाएगा माइनस टू वाई क्यूब। और इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी हम आसानी से यहाँ निकाल सकते हैं, e power integration of P d y, P का वैल्यू पुट कर देंगे माइनस टू वाई, ठीक है। फिर यहाँ से टू को बाहर ले आएंगे, इंटीग्रेशन ऑफ वाई हो जाएगा minus, sorry y square by two हो जाएगा, टू टू क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, बच जाएगा हमारे पास ई पावर वाई स्क्वायर। अब हम यहाँ से जनरल सॉल्यूशन भी निकाल सकते हैं बहुत ईजिली। यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो ये जो सॉल्यूशन है, अ, हमारा जो देखिए लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन यहाँ हम कर, रिड्यूस किए थे, ठीक है, जेड पर क्या है, लीनियर है, तो इसलिए हम क्या जेड से मल्टीप्लाई करेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर को, यहाँ भी हमने वही किया और जेड का वैल्यू जो हमने लेट किया था वन बाई वाई स्क्वायर हमने वापस पुट कर दिया, इंटीग्रेटिंग फैक्टर का ये वैल्यू पुट किया जो कि अभी हमने निकाला है e power y square. Q का वैल्यू पुट किया है, वाई I F का वैल्यू पुट किया जो कि निकाला था अभी अभी हमने, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम माइनस टू को बाहर ले आ सकते हैं, बचेगा y cube e power y square जो कि यहाँ हमने लिखा है। अब यहाँ से ई पावर वाई स्क्वायर हम क्या करेंगे, लेट कर देंगे ताकि, ताकि आसानी से हम आगे सॉल्व कर पाएँ। वाई स्क्वायर को हम टी मान लेते हैं और हम क्या करेंगे कि इसको वाई के रिस्पेक्ट में, अ, डिफ्रेंशिएट कर देंगे, तो डिफ्रेंशिएट करने पे वाई के रिस्पेक्ट में हमें मिल जाएगा two y equal to d t by d y. यहाँ पर हम सारा वैल्यू जो कि अभी अभी हमने लेट किया है हम पुट कर देंगे इसमें, तो हमें मिल जाएगा ये वाला इक्वेशन, ठीक है, ठीक है। क्या मिल जाएगा, वाई क्यूब, अ, वाई क्यूब, देखिए हमें y square, y square equal to t माना था, तो वाई क्यूब का हम वाई स्क्वायर इंटू वाई लिख सकते हैं, ठीक है। तो वाई स्क्वायर को हम वैल्यू पुट कर देंगे टी, वाई एक एक्स, सॉरी वाई क्यूब को हमने क्या किया, एक, एक, एक वाई स्क्वायर की जगह हमने टी पुट कर दिया और एक वाई क्या यहाँ पर बच बच गया है। यहाँ पर ई पावर टी हो जाएगा पुट करने पे value y square equal to t put करने पे, और डी वाई इक्वल टू हम यहाँ से निकाल सकते हैं, डी वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, d t by two y, d t by two y यहाँ पर पुट कर दिया। यहाँ से वाई और वाई क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है।
और, और यहाँ पर टू है तो टू टू भी कैंसिल आउट हो गया, या फिर हमने यहाँ क्या किया बाहर निकाल दिया है, कोई दिक्कत नहीं, बाद में कटे या अभी कटे, कटना तो है, ठीक है। यहाँ पर टी ए टी बच गया, ठीक है। इसको हम आगे इंटीग्रेशन बाई पार्ट से सॉल्व कर सकते हैं। आईलेट यूज करके हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म को लास्ट में करना होता है, जो कि हम देख रहे हैं कि पहले से ही है, ठीक है। इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स यहाँ यूज करेंगे। हम क्या करते हैं इसमें पहले को एच डी छोड़ते हैं, दूसरे को इंटीग्रेट करते, करते हैं, माइनस का साइन लगाते हैं, इंटीग्रेशन का साइन लगाते हैं, फिर पहले को डिफ्रेंशिएट करते हैं, दूसरे को इंटीग्रेट करते हैं, फिर हम क्या करते हैं इसको आगे सॉल्व करते हैं। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा ई पावर टी माइनस तो पहले से ही था ही, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम इसका रिस्पेक्टेड वैल्यू पुट कर देंगे। टी के टी इक्वल टू हमने लिया था, देखिए टी इक्वल टू हमने क्या लिया था, वाई स्क्वायर लिया था, है ना, T equal to Y square लिया था, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे वापस पुट कर देंगे T equal to Y square, ठीक है। और वाई स्क्वायर भी हमने कुछ लिया था, क्या देखते हैं, नहीं T equal to Y square ही है, ठीक है। वन बाई एक्स स्क्वायर हमने लिया था सिर्फ इधर जेड इक्वल टू जो कि हमने यहाँ पर लिखा ही है, ठीक है। तो हमने जो सॉल्व किया है, अब हम लेफ्ट का लेफ्ट का साइड का टर्म और राइट के साइड का टर्म हम लिखेंगे। तो लेफ्ट साइड का टर्म तो ये है और राइट का साइड का टर्म तो ये है, है ना, ये है। तो इसको हम एक साथ अब लिखेंगे। लेफ्ट साइड का टर्म अभी ऊपर से हमने आपको दिखाया जो कि ये था, और राइट साइड का टर्म जो है, जो t into e power t है, उसको क्या करेंगे अब हम वैल्यू पुट कर देंगे। टी इक्वल टू क्या वाई स्क्वायर हमने यहाँ पर लेट किया था, वापस पुट करेंगे t equal to Y square. T equal to Y square यहाँ पर हम पुट करेंगे और ब्रैकेट भी साथ में हम तोड़ देंगे, तो क्या है माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, है ना, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पर दिख रहा है आपको। और ब्रैकेट तोड़ने पे हमें मिल जाएगा, साथ में t equal to Y square हम पुट करेंगे तो मिल जाएगा minus y square e power y square plus e power y square plus c मिल जाएगा, ठीक है। अब हम देखिए यहाँ से ई पावर वाई स्क्वायर को यहाँ पर कैंसिल आउट करवा सकते हैं, ठीक है, और सी से क्या हो जाएगा गुना हो जाएगा। तो कैंसिल आउट करने पे देखिए यहाँ पर y square minus y square हो जाएगा, इधर तो वन हो जाएगा, इधर जाके इससे सी से गुना हो जाएगा, ठीक है, तो माइनस पावर इसका माइनस में हो जाएगा। अब हम चाहें तो यहाँ से एक्स स्क्वायर को इधर ले आ सकते हैं, या फिर इस, इस solution ऐसे भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर इसको आगे कर करके ऐसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स स्क्वायर को हमने राइट साइड ला के मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें कुछ इतना मिल गया, ठीक है, ये हमारा क्या जनरल solution हो गया। अब हम आते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन में। हमें दिया रखा है d x minus x y into one plus x y square into d y equal to zero. तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करने के लिए पहले तो क्या करेंगे कि इसको हम राइट साइड ले चले आएंगे, ठीक है। अब वहाँ से हम d x by d y निकालेंगे, क्या करेंगे d x by d y निकालेंगे, d y by d x नहीं निकालेंगे। ऐसा इसलिए हम कर रहे हैं कि अगर हम d x by d y निकाल देते हैं, sorry d y by d x अगर निकाल देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, डिनोमिनेटर में ये वाला टर्म है जो ना डिनोमिनेटर में मिल जाएगा, फिर आगे हम इसको सेपरेट नहीं कर पाएंगे। इसलिए हम यहाँ इसको क्या करेंगे कि d x by d y निकालने का कोशिश करेंगे, d y by d x हम यहाँ नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। तो d, d x by d y यहाँ निकालेंगे, ठीक है।
जो कि हो जाएगा x, x y plus x square into y cube. अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे कि इस एक्स वाई को हम लेफ्ट साइड ले चले जाएंगे, है ना। D x by D Y के फॉर्म में अगर लिखें तो एक्स का फॉर्मेट जो है, एक्स, एक्स का टर्म जो है सिंगल डिग्री वाला उसके बगल में होना चाहिए, जो कि एक्स वाई है, तो एक्स वाई को हम क्या करेंगे, लेफ्ट साइड लेके चले जाएंगे। अब हम देखेंगे कि ये क्या है, कि ये बर्नौलीज इक्वेशन है, ठीक है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ बर्नौलीज इक्वेशन है, हम साफा जानते हैं कि यहाँ पर पी और क्यू की जगह पर क्या होना चाहिए कि या तो कांस्टेंट होना चाहिए या तो ये वाई का फंक्शन होना चाहिए। डिनोमिनेटर में जो दिख रहा है रिस्पेक्ट टू वाई है ना, तो यानी कि वाई का फंक्शन होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो एक्स स्क्वायर दिख रहा है ये क्या वाई का फंक्शन है? नहीं ना, ये वाई का फंक्शन नहीं है, ये एक्स का फंक्शन है, ये ऊपर वाला का फंक्शन है, जो दिख रहा है न्यूमिनेटर में एक्स दिख रहा है उसी का फंक्शन है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए था, यानी कि इस हिसाब से ये क्या है, बर्नौलीज इक्वेशन है। और बर्नौलीज इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं कि क्यू के जगह में जो कि हमें देख सकते हैं क्यू की जगह पे क्या होना चाहिए कि एक्स स्क्वायर नहीं दिखना चाहिए, बट एक्स स्क्वायर यहाँ दिख रहा है। तो हम बर्नौली इक्वेशन सॉल्व करने में क्या करते हैं कि एक्स पूरे इक्वेशन को उसी न्यूमिनेटर वाले का जो फंक्शन दिख रहा होता है उसी से पूरा डिवाइड, डिवाइड कर देते हैं। तो एक्स स्क्वायर हमारा क्या दिख रहा है, न्यूमिनेटर में जो एक्स दिख रहा है एक्स ही का फंक्शन ना है, तो एक्स स्क्वायर से हम क्या करेंगे, पूरे इक्वेशन को डिवाइड करेंगे। तो एक्स स्क्वायर से हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमें कुल इतना मिल जाएगा, है ना, A one by x square into d x by d y minus y by x equal to y cube. इसको हम समेशन वन कर देते हैं। अब देखिए यहाँ से हमें मालूम है कि इसको आगे सॉल्व करने के लिए जैसे d x by d y है तो इसमें जो भी जैसे न्यूमरेटर में क्या है एक्स ना है, तो एक्स का फंक्शन जो भी हमें बगल में दिख रहा होता है उसको हम क्या करते हैं कि लेट कर लेते हैं। यहाँ पर हमें वन बाई एक्स दिखाई दे रहा है, इसलिए हम क्या करेंगे कि वन बाई एक्स को हम लेट कर लेंगे। यहाँ पर हमने वन बाई एक्स को जेड मान लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे कि वाई के रिस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो वन बाई एक्स को हम अगर करेंगे वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट तो हम चेन रूल अप्लाई करके मिल जाएगा minus one by x square into d x by d y, और इधर जेड का तो d z by d y हो जाएगा। फिर हम ये वैल्यू जो है इसमें पुट कर देंगे, ठीक है। तो पुट करने पे हमें ये इक्वेशन मिल जाएगा, ठीक है, है ना, one by x square into d x by d y यहाँ से निकाल सकते हैं। देखिए माइनस को हम उधर लेके चले जाएंगे, तो ठीक है, तो हमें मिल जाएगा minus d z by d y, जो कि हमने यहाँ लिख दिया है। और यहाँ से हम क्या करते हैं, वाई बाई एक्स को ही वापस जेड पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम पुट किए हैं, माइनस जेड वाई हो गया यहाँ पर, ठीक है, राइट साइड में तो वाई क्यूब था ही, ये तो एज इट इज है। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, इसका कोएफिशिएंट वन बनाने की कोशिश करेंगे, माइनस जो है इसको हटाने का हम प्रयास करेंगे, माइनस से पूरे इक्वेशन को क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो, तो हमें मिल जाएगा D Z by D Y plus Z Y is equal to minus y cube. अब देखिए यहाँ पर हम देखेंगे कि ये एक इक्वेशन जो है ये वाला, ये तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है भाई। लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में क्या हो गया, रिड्यूस हो गया है। अब यहाँ से हम मालूम है कैसे सॉल्व करते हैं, हम सब पढ़ चुके हैं पिछले एक्सरसाइज में। देखिए यहाँ पर जो है इक्वेशन जो है जेड पर लीनियर है, यानी कि जो जेड वाला फॉर्मेट होता है कुछ इस तरह, इसे हम क्या करेंगे कंपेयर कर देंगे D Z by D Y plus P Z equal to minus y cube, तो हमें मिल जाएगा पी इक्वल टू वाई और क्यूब इक्वल टू मिल जाएगा माइनस वाई क्यूब। फिर इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी निकाल सकते हैं भाई। इंटीग्रेटिंग फैक्टर का जो होता है फॉर्मूला यहाँ पर हम पुट कर देंगे e power integration of P D Y, P का वैल्यू होता है वाई, पुट कर देंगे, ठीक है। पी इक्वल टू हम निकाले थे ना, वही पुट करेंगे ना, तो y को हम डिफ्रेंशिएट इंटीग्रेट करेंगे y के रिस्पेक्ट में, तो हमें मिल जाएगा वाई स्क्वायर बाई टू। तो ये हमारा क्या हो गया, पूरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो गया है भाई। अब हम जनरल सॉल्यूशन निकालेंगे। जनरल सॉल्यूशन निकालने का जो फॉर्मूला होता है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं हम इक्वेशन जिस पर लीनियर हो रहा होता है, जेड पर यहाँ पर लीनियर हो रहा है इसलिए जेड से मल्टीप्लाई कर देंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर को, is equal to integration of Q into integrating factor. यहाँ भी हम क्या करेंगे कि इसका वैल्यू अब पुट करेंगे सबका, ठीक है। जेड का वैल्यू हम लोग लिए थे वन बाई वाई एक्स, अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर का ही वैल्यू हमने निकाला है e power y square by two, है ना। यहाँ भी पुट करेंगे, यहाँ भी पुट करेंगे क्यू का वैल्यू जो कि हमने निकाला है माइनस वाई क्यूब। अब पुट करके हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे भाई। यहाँ से हम माइनस को बाहर निकाल सकते हैं ना, माइनस जो है, माइनस को हम तीन बार गुना करें, पावर थ्री ना है तो माइनस ही ना आएगा, तो माइनस तो बाहर होगा ही। तो अब ई पावर जो दिख रहा है वाई स्क्वायर बाई टी, इसको हम लेट करेंगे, नहीं तो बहुत मुश्किल है इसको सॉल्व करना फिर तो। तो लेट करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम डिफ्रेंशिएट करेंगे y के रिस्पेक्ट में, ठीक है। y के रिस्पेक्ट में हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे, हमने यहाँ किया है डिफ्रेंशिएट। तो देखिए वन बाई टू तो बाहर चल जाएगा, कांस्टेंट है, वाई स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो मिल जाएगा टू वाई, और टी को डिफ्रेंशिएट करेंगे y के रिस्पेक्ट में तो मिल जाएगा डी टी बाई वाई। तो कुल मिला के यहाँ देखिए तो टू टू कैंसिल आउट हो गया, तो मिल गया हमें y equal to d t by d y. तो यहाँ से हम डी वाई इक्वल टू निकाल सकते हैं डी टी बाई वाई, है ना। फिर हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे वैल्यू इसमें, है ना। पुट करने पे हमें कुछ इक्वेशन इस तरह ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। देखिए यहाँ पर वाई क्यूब जो है तो इसको हम वाई स्क्वायर गुना वाई लिख सकते हैं, और वाई स्क्वायर का वैल्यू यहाँ से हम निकाल सकते हैं टू टी, है ना। तो टू टी यहाँ पुट कर दिए हैं, एक वाई जो है ये बच गया है तो उसको हम यहीं ऐसे ही छोड़ देते हैं, अगले बार वो पुट करते करते कैंसिल हो जाएगा। देखिए कैसे ई पावर, देखिए वाई स्क्वायर बाई टू तो हम ले लिए हैं ना, तो ई पावर टी इधर कन्वर्ट हो के हो जाएगा, ठीक है ना, सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। और डी वाई का वैल्यू तो हम लोग निकाले हैं d t by y, d t by यहाँ वाई पुट कर देंगे, वाई से वाई क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। बचेगा हमारे पास क्या, डी टू तो फिर से बाहर हो जाएगा, अंदर बच जाएगा t into e power t. इसको हम इंटीग्रेशन बाई पार्ट से सॉल्व करेंगे, ठीक है। हम क्या करते हैं कि पहले को एच डी छोड़ देते हैं, दूसरे को इंटीग्रेट करते हैं, फिर माइनस का साइन लगाते हैं और इंटीग्रेशन का साइन लगाते हैं, फिर पहले को डिफ्रेंशिएट करते हैं जो कि वन आएगा, ठीक है, फिर दूसरे को इंटीग्रेट करते हैं तो ई पावर टी को हम देखिए यहाँ इसको फिर से इंटीग्रेट करेंगे तो वापस ई पावर टी ही आएगा ना, इसलिए हमने डायरेक्ट मन में करके ई पावर टी लिख दिया है। कोई दिक्कत तो नहीं होगा क्योंकि हमने पहले क्वेश्चन में कितनी बार इंटीग्रेशन में पार्ट लगाया लगाया है, आपको याद तो हो गया होगा, इसलिए मैंने यहाँ पर डायरेक्ट लगा दिया है, आपको I hope कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखिए इसको हम आगे क्या करेंगे, टी का वैल्यू जो लीड किए थे वाई स्क्वायर बाई टू क्या करेंगे, पुट कर देंगे। अब देख सकते हैं टी इक्वल टू हमने लिया था y square by two, put करेंगे ना तो पुट करेंगे, देखिए यहाँ पर तो y square by two e power y square by two minus e power y square by two plus c हमें मिल जाएगा। अब हम क्या करेंगे, लेफ्ट साइड का टर्म और राइट साइड का टर्म हम लिख देंगे। राइट साइड राइट साइड का टर्म तो हमें हमारे पास इतना आ गया है सॉल्व करके, और लेफ्ट साइड का टर्म तो इतना था है ना, देखिए क्या है लेफ्ट साइड का टर्म है, इसको हम दोनों को एक साथ अब लिखेंगे जो कि हमने यहाँ लिखा है, है ना। और साथ ही में क्या किया, यहाँ का जो ब्रैकेट है उसको ब्रेक कर दिया, ठीक है। इससे मल्टीप्लाई होगा तो माइनस होएगा, ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो प्लस होएगा, ठीक है, इसलिए यहाँ माइनस दिख रहा होगा, इसलिए आपको यहाँ प्लस दिख रहा है, ठीक है। अब e power y square by t को यहाँ पर हम क्या करें, कैंसिल आउट करेंगे, ठीक है, इससे क्या मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये तो कैंसिल आउट होकर इधर वन हो जाएगा, है ना। तो minus two into y square by t into one, one हम लिखे चाहे ना लिखा कोई फर्क ना पड़ता, टू टू तो कैंसिल हो जाएगा, यानी कुल मिला के यहाँ माइनस वाई स्क्वायर बच जाएगा और इधर बच जाएगा टू, है ना, जो यहाँ लिख दिया है। और इधर तो ये जाके हो जाएगा डिवाइड, तो पावर हम ऊपर ले आएंगे तो माइनस लग जाएगा, है ना। अब हम चाहें तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं ना, इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, चाहे इसको तो ऐसे भी लिख सकते हैं, टू माइनस वाई स्क्वायर कर सकते हैं, या फिर एक और हम लिख सकते हैं कि एक अगला स्टेप में ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम कैसे भी छोड़े ऐसे ऐसे, या अगला स्टेप में एक्स को मल्टीप्लाई कर दे पूरे से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम आते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन में, हमें दिया रखा है three d y by d x plus two y upon x plus one is equal to x cube upon y square. तो यहाँ पर देखिए हम इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, पूरे इक्वेशन को पहले तो थ्री से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। थ्री से डिवाइड कर देने पे हमें मिल जाएगा कुल इतना, d y by d x plus two by three y by x plus one is equal to one by three x cube y upon y square. अब हम क्या करेंगे, देखिए देखिए एक मिनट, ये d y by d x है, इसके बगल में वाई का टर्म, वाई सिंगल डिग्री वाला वाई का टर्म हम हमें प्रेजेंट दिख रहा है, ठीक है। बट क्यू के साइड में हम देखेंगे तो क्यू के साइड में क्या सिर्फ एक्स का फंक्शन होना चाहिए था ना, बट हमें वाई का फंक्शन यहाँ पर अभी दिख रहा है वाई स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर जो दिख रहा है यानी कि बर्नौली इक्वेशन है, ठीक है। ठीक है, ये जो <clears throat> न्यूमरेटर में डी वाई दिख रहा है, है ना, वाई का ही फंक्शन है, ये न्यूमरेटर वाला का फंक्शन है। न्यूमरेटर वाला का अगर फंक्शन है तो बर्नौली इक्वेशन है, और उसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, उसको हटाएंगे पहले यहाँ से, क्यू की जगह पर तो बिल्कुल नहीं रहना है, इसलिए हम वाई स्क्वायर से पूरे इक्वेशन को डी मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें कुल इतना मिल जाएगा, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, बर्नौली इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए डी वाई बाई डी एक्स के बगल में जो भी हमें <clears throat> वाई का फंक्शन दिख रहा है उसको उसको लीड कर लेना होता है। लीड करेंगे, यहाँ भी हमें y cube equal to t, फिर हम एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इतना मिल जाएगा। फिर हम यहाँ से तीन को उधर ले आएंगे, राइट साइड मिल जाएगा हमें इतना। फिर हम सारा वैल्यू क्या करेंगे कि पुट कर देंगे, सारा वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है, इस वाले इक्वेशन में, तो हमें मिल जाएगा कुल कुल इतना मिल जाएगा, ठीक है। फिर आगे हम इसको आगे से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं कि ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट हो चुका है, जहाँ पर कि टी पूरा इक्वेशन क्या है, टी पर लीनियर है, तो टी पर जो लीनियर वाले फॉर्मेट होता है उसे हम कंपेयर कर देंगे, तो पी इक्वल टू इतना मिल जाएगा, क्यू इक्वल टू इतना मिल जाएगा। फिर हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल सकते हैं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने का जो फॉर्मूला होता है उसमें हम पी का वैल्यू पुट करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है, आगे जाके सॉल्व करेंगे। देखिए ई और लॉग कैंसिल आउट हो जाएगा, सब मिला के हमें one plus x power whole square मिल जाएगा, ठीक है। उसका सोल्यूशन फिर आगे हम निकाल सकते हैं, जिस पर इक्वेशन लीनियर हो रहा होता है उसे हम इंटीग्रेशन फैक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ भी हम वही करेंगे। Is equal to integration of q into I f with respect to x का इंटीग्रेट करना होता है। टी का वैल्यू हम लिए थे वाई क्यूब लेट किया था ना, तो पुट करेंगे ना वापस। इंटीग्रेटिंग फैक्टर हमने निकाला, क्यू का वैल्यू हमने निकाला, वही पुट कर देंगे, ठीक है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर का निकाला, यहाँ भी पुट करेंगे, ठीक है, इसको आगे सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ से जो वन प्लस एक्स स्क्वायर दिख रहा है, वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, इधर एक्स क्यूब दिख रहा है, ठीक है। तो इसको हम पहले तो फॉर्मूले पे आगे हम सेपरेट कर लेंगे, x square plus two x plus one लिख सकते हैं। फिर आगे हम क्या करें, बारी बारी सबको इसको सेपरेट करके मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। मल्टीप्लाई करने पे हमें इतना मिल जाएगा, ठीक है, देखिए इतना मिल जाएगा, है ना, इतना मिल जाएगा मल्टीप्लाई करने पे। फिर उसको हम आसानी से अलग अलग करके इंटीग्रेट कर सकते हैं, तो इंटीग्रेट करने पे सेपरेटली हमें इतना मिल जाएगा। फिर लेफ्ट साइड और राइट साइड को एक साथ हम लिख लेंगे और ये हमारा क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन में हमें दे रखा है d y by d x minus y is equal to sine two x upon y square. देखिए इसको हम सॉल्व करने के लिए देखिए पहले तो ध्यान दें कि ये बर्नौलीज इक्वेशन है, कैसे, क्योंकि क्यू के स्पेस में हमें मिल रहा है वाई का फंक्शन, है ना, y one y y square हमें देखने को मिल रहा है। पूरे क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि क्यू की जगह पे हमें वाई स्क्वायर ना देखने को मिले। तो मल्टीप्लाई करने पे हमें मिल जाएगा वाई स्क्वायर मिल y square divide by d x minus y cube equal to sine two x मिल जाएगा, है ना। पूरे क्वेश्चन का हमने वाई वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया। अब अब हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं कि वाई का डी वाई डी एक्स के बगल में जो भी वाई का फंक्शन दिख रहा होता है उसको लेट कर लेते हैं। यहाँ पर हमें वाई क्यूब दिख रहा है, वाई क्यूब हम क्या करेंगे, लेट कर लेंगे, उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में, हमें इतना मिल जाएगा, ठीक है। तो यानी कि हमें वैल्यू किसका पुट करना है, इतना का तीन जो है हम उसको इधर ले चल जाएंगे, तो कहने मतलब है one by three d t by d x हमें मिल जाएगा कुल इतना का वैल्यू, ठीक है। यहाँ पुट कर देंगे, सॉरी यहाँ नहीं, यहाँ पुट कर देंगे, यहाँ हमने पुट किया है वाई क्यू हमने टी लेट किया, वो भी वो भी पुट कर देंगे, इधर sine two x as it is रह ही जाएगा। आगे चलते हैं, इसको हम सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ से हम वन बाई थ्री को हटाने की कोशिश करेंगे, तो इसलिए वन बाई थ्री को हटाने के लिए तीन से पूरे इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो मल्टीप्लाई करने पे हमें इतना मिल जाएगा। अभी क्या है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है जो कि टी पर फॉर्म टी पर क्या है, लीनियर है, तो उसको हम इसी से क्या करेंगे, कंपेयर करके पी और क्यू का वैल्यू निकाल लेंगे। फिर हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी निकाल सकते हैं आसानी से इस फॉर्मूले में पुट करके। पी का वैल्यू पुट करेंगे, इसको इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है, तो minus e power minus three x मिल जाएगा। आगे हम इसका जनरल सोल्यूशन निकाल सकते हैं।
और जनरल सोल्यूशन में क्या करना है, जिस पे इक्वेशन जो है लीनियर हो रहा होता है उसे हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं। फिर is equal to integration of three sine two x into integration factor with respect to x करना होता है, इंटीग्रेट करना होता है, जो कि हम यहाँ करेंगे। तीन को बाहर ले आ सकते हैं, जो कि हमने नेक्स्ट स्टेप में बाहर ले गया है। साइन टू एक्स इधर मिल जाएगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर का वैल्यू पुट किया, ई पर माइनस थ्री एक्स है ना, एक्स का वैल्यू क्यू का वैल्यू है, है ना, integration of q into integration factor है ना, पुट करते हैं ना राइट साइड में, तो वही हमने किया यहाँ पे। इसके इसके बाद हमने तीन को बाहर तो ले गया, ठीक है, अंदर बच गया e power minus three x into sine two x. अब देखिए अगर हम इसको आगे सॉल्व करना चाहते हैं, ठीक है, तो इसे नॉर्मल इंटीग्रेशन वाला सब्स्टिट्यूशन मेथड या फिर कोई और मेथड लगाएंगे तो बहुत हार्ड पड़ जाएगा, ठीक है। तो इसी को आसान करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, integration of e power a x sine b x d x is equal to होता है e power x a sine b x minus b cos b x upon a square by b square, ठीक है, upon a square by b square, ठीक है। ये न्यूमेरेटर में से और डिनोमिनेटर में a square by b square होता है। तो उसी के बेसिस पे हम इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है, इस इंटीग्रेशन पे। तो यहाँ पर हम ध्यान देंगे तो ए इक्वल टू क्या है, माइनस थ्री है, है ना। उसी तरह हमें और कंपेयर कंपेरिजन करें साइन वाले से, साइन के फंक्शन से, तो बी इक्वल टू हमें क्या मिल रहा है, टू मिल रहा है, है ना। तो यहाँ पर हमने वही लिख दिया है clearly, a equal to minus three यहाँ पर है, बी इक्वल टू टू है। तो फॉर्मूला हमें क्या करना होता है कि ई पावर ए एक्स लिखना होता है, तो तीन तो बाहर इसको तो ध्यान ही नहीं देना, बाहर ही रहेगा एज it is, ठीक है। हमें क्या करना है इधर कि ई पावर एक्स पुट करना है, e power a x, e power a x, a क्या माइनस थ्री लिखा है ना, e power minus three x है ना। अब देखिए आगे क्या करना होता है कि ए साइन बी एक्स, क्या करना है, a sine b x minus b cos b x, a sine b x minus b cos b x, तो a sine, a sine b x, b का वैल्यू माइनस टू था ना, a sine b x minus b cos b x, b का वैल्यू पुट किया, फिर यहाँ पर हमने इसका वैल्यू फिर से बी का पुट किया, देखिए टू है ना, minus two cos two x हो जाएगा, minus b cos b x, upon में, अपोन में क्या है, a square plus b square, यानी कि माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, तो हमें इतना मिल जाएगा, ठीक है। आगे हम इसको आसानी से सॉल्व करेंगे, देखिए इसको, देखिए हम लेफ्ट साइड को भी तो कैरी करेंगे ना, लेफ्ट साइड हमने यहाँ पर लिख दिया है।
अब राइट साइड देखिए।
अब हम यहाँ क्या किया कि नौ प्लस चार तेरह होता है, यहाँ तेरह लिख दिया है। आगे इसको हम देखिए सॉल्व करेंगे, ये जो e power minus three x दिख रहा है, इधर भी माइनस थ्री एक्स दिख रहा है, e power minus three x आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा, ये दोनों क्या कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सब मिला के हमें मिल जाएगा y cube is equal to minus three by, देखिए माइनस थ्री आप पूछ सोच रहे हो कैसे आया, कुछ नहीं, यहाँ से हम कॉमन ले लिए अंदर वाले से, ठीक है, इधर फिर पॉजिटिव हो जाएगा, तो कॉमन लेके माइनस थ्री बाई थर्टीन हो गया, ठीक है, अंदर इधर बच गया into three sine two x plus two cos two x plus c into e power three x है ना, इधर से इसे मल्टीप्लाई होगा तो पावर इसका क्या पॉजिटिव हो जाएगा, जो कि हमने लिखा है, ठीक है। और देखिए यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि इस वाले टर्म को लेफ्ट साइड ले आ सकते हैं, चाहे तो इसको यहीं तक छोड़ दे, कोई दिक्कत नहीं है। हमने क्या किया, इसको लेफ्ट साइड ले आया है, ठीक है, इस वाले टर्म को लेफ्ट साइड ले आया, ठीक है। अब इसको भी लाएंगे तो ठीक है, माइनस क्या हो जाएगा, देखिए ध्यान से, इसको अगर लेफ्ट साइड ले आए तो क्या हो जाएगा, minus minus c minus c e power three x हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हम यहाँ अगर minus c is equal to c one ले लें तो हमारा काम हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है ना। इसलिए हमें लेफ्ट साइड लाने पे क्या हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दें, इसको माइनस सी वन करना होगा, ठीक है। अब ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, तेईस नंबर क्वेश्चन पे हमें दिया रखा है d y by d x plus one by x tan y is equal to one by x square tan y into sine y. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो दिख रहा है टेन वाई साइन वाई, ये वाई का फंक्शन है, न्यूमरेटर में जो इस तरह वाई दिख रहा है इसी का फंक्शन है ना। तो हम क्या करेंगे कि क्यूब के स्पेस पे दिख रहा है वाई का फंक्शन, यानी कि उसको हटाना होगा। टेन वाई साइन वाई को हटाने के लिए हम पूरे क्वेश्चन में क्या करेंगे कि टेन वाई साइन वाई से डिवाइड कर देंगे। तो डिवाइड करने पर हमें इतना मिल जाएगा। फिर हम क्या करेंगे कि टेन वाई साइन वाई को देखिए ऐसे भी लिख सकते हैं और उस वन बाई साइन वाई को ऊपर ले आ सकते हैं, तो कोस वाई कोसेक वाई में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो कन्वर्ट होकर हमें इतना मिल गया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि इसके बगल में जो भी y का फंक्शन दिख रहा होता है, डी वाई बाई डी एक्स के बगल में जो भी y का फंक्शन दिख रहा होता है उसको हम लेट कर लेते हैं। हमें यहाँ कोसेक y दिख रहा है तो कोसेक y को हम क्या करेंगे, लेट कर लेंगे। तो लेट करेंगे, फिर उसके बाद हम उसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो डिफ्रेंशिएट करने पे हमें इतना मिल जाएगा। डिफ्रेंशिएशन ऑफ कोसेक y क्या होता है, minus cosec y cot y, ठीक है। चेन रूल अप्लाई को आप चेन रूल अप्लाई करके हम y को फिर से करेंगे डिफ्रेंशिएट, तो d y by d x मिल जाएगा। आगे चलते हैं, देखिए इसको हम वैल्यू जो यहाँ तक लिए हैं पुट कर देंगे वापस इसमें, तो हमें इतना ये क्वेश्चन इतना मिल जाएगा। Minus d t by d x plus t by x equal to one by x square. यहाँ से हम माइनस से पूरे क्वेश्चन को मल्टीप्लाई कर दें तो हमें इतना मिल जाएगा। फिर ये क्वेश्चन क्या है, टी पर लीनियर है, तो टी पर जो भी लीनियर वाला फॉर्मूला फॉर्मेट होता है उससे हम कंपेयर कर देंगे, तो पी का वैल्यू और क्यू का वैल्यू मिल जाएगा। फिर हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर का वैल्यू निकाल सकते हैं, इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे पी का वैल्यू जो कि माइनस वन बाई एक्स हमें है, वन बाई माइनस को बाहर ले आएंगे, integration of one by x होता है लॉग एक्स, माइनस था बाहर इसको इधर ला सकते हैं एक्स पर, ठीक है, तो एक्स पावर माइनस वन हो जाएगा। फिर ई और लॉग आपस में आसानी से कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा एक्स पावर माइनस वन, उसको हम वन बाई एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। जनरल सोल्यूशन आते हैं, कैसे निकालेंगे देखते हैं। जिस पर इक्वेशन लीनियर हो रहा होता है उससे मल्टीप्लाई करते हैं। इंटीग्रेशन फैक्टर को हमने किया, integration is equal to integration of q into I F करते हैं, हमने क्यू का वैल्यू यहाँ पुट कर दिया है, नेक्स्ट स्टेप में इंटीग्रेटिंग फैक्टर का ये वैल्यू पुट किया है, इसको आगे हम सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर से माइनस को बाहर ले आ सकते हैं और एक्स स्क्वायर गुना एक्स क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब हो जाएगा, यानी वन बाई एक्स क्यूब हो गया है। इसको हम अब देखिए इसको हम इंटीग्रेट करेंगे तो हमें मिल गया इतना, ठीक है। देखिए ये तो माइनस तो छोड़ दीजिए, माइनस तो पहले से ही था यहाँ पर, इसको ऐसी एच टी लिख दिया गया है, हमें integration one by x cube का इतना मिला है। अब इसको हम आगे सॉल्व करेंगे, ये जो है दिख रहा है माइनस थ्री प्लस वन, नीचे भी इसको सॉल्व करेंगे माइनस थ्री प्लस वन को, तो मिल जाएगा हमें माइनस Into x power minus two upon minus two, यहाँ से माइनस माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा तो हमें मिल जाएगा one by two x square plus c, ठीक है। ये हमारा क्या जनरल सोल्यूशन हो गया, ठीक है। आगे हम इसको लिख सकते हैं इतना इक्वल टू इतना, है ना, एक स्टेप और अभी और बाकी है, तो हम ये लिख देंगे कुल मिलाकर इतना इक्वल टू इतना, ठीक है, जो कि हमने यहाँ लिखा है one by x into cosec y equal to one by two x square plus c, ठीक है। आप चाहें तो इसको आगे भी सॉल्व कर सकते हैं, एक्स को इधर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं या फिर यहीं तक छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन में हमें दिया रखा है d y by d x sine x minus y cos x plus y square is equal to zero. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि साइन एक्स से पूरे क्वेश्चन को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे, सॉरी। तो डिवाइड करने पे हमें मिल जाएगा, देखिए कॉस बाई साइन क्या होता है, कॉस बाई साइन कॉट होता है, इधर लाके साइन होगा ना डिवाइड, तो कॉस बाई साइन तो कॉट हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा कॉसेक एक्स हो जाएगा, है ना। आगे चलते हैं, अब देखिए यहाँ पर हमें y का फंक्शन दिख रहा है, है ना, जो कि नहीं होना चाहिए था यहाँ पर, यानी कि ये क्या है, बर्नौली इक्वेशन है वैसे तो। तो वाई स्क्वायर को हम क्या करेंगे, पूरे इक्वेशन से डिवाइड कर देंगे कुछ इस तरह, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे कि, कि इसका फंक्शन जो बगल में दिख रहा होता है, y का फंक्शन हमें दिख रहा है वन बाई वाई, इसको क्या करते हैं, लेट करते हैं। लेट करके हम क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे x के रिस्पेक्ट में, तो हमें इतना मिल जाएगा। फिर हम वैल्यू सब सब क्या करेंगे, पुट कर देंगे इसमें, तो हमें मिल जाएगा ये वाला इक्वेशन। फिर हम यहाँ से क्या करेंगे, माइनस से पूरे इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मिल जाएगा कुल इतना। फिर यहाँ से हम इसको आसानी से इस वाले फॉर्मेट से कंपेयर करके पी और क्यू का वैल्यू निकाल सकते हैं। फिर इंटीग्रेटिंग फैक्टर का वैल्यू निकाल सकते हैं, ये वाला फॉर्मूला में पुट करके पी का वैल्यू पुट करेंगे, कॉट एक्स से सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो हमें मिल जाएगा साइन एक्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम इसका जनरल सोल्यूशन निकालेंगे। जनरल सोल्यूशन निकालने में क्या हम करते हैं कि जिस पर इक्वेशन लीनियर हो रहा होता है उसे हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ पर टी पर लीनियर था इसलिए टी से मल्टीप्लाई किए हैं, ठीक है। Equal to integration of q into I F करते हैं, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स क्या करते हैं, इंटीग्रेट कर देते हैं। हमने यहाँ हमने वही भी वही किया है। टी का वैल्यू हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, पुट कर देंगे। टी इक्वल टू हम लोग वन बाई वाई लेट किए थे, वापस पुट करेंगे। इंटीग्रेटिंग फैक्टर साइन एक्स लिए थे, पुट किए, साइन एक्स निकाले थे ना, वही वापस हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे। क्यू इक्वल टू हम लोग हम लोग निकाले थे cosec x, integrating factor sine x, आपस में दोनों क्या कैंसिल आउट हो जाएगा, मिल जाएगा हमें वन, यानी कि इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स निकालना है तो जो कि मिल जाएगा इंटीग्रेशन निकालने पे एक्स प्लस सी। तो यानी कि हमें जनरल इक्वेशन इतना, देखिए इतना इज इक्वल टू इतना मिल गया है ना, ये हमारा जनरल इक्वेशन है, ठीक है। आगे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं sine x by y equal to x plus c, इधर हम लिख दिए हैं तो एज it is लिख दिया गया है। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि इसको इधर लाके मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें कुछ इतना मिल जाएगा, ठीक है। आप चाहें तो इसको यहीं तक छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, चाहे तो इसको वैसे भी कर सकते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, पच्चीस नंबर क्वेश्चन में हमें दिया रखा है one plus x square into d y by d x plus x y equal to x cube y cube.
यहाँ पर हम क्या करेंगे वन प्लस एक्स स्क्वायर को पूरे क्वेश्चन से कर देंगे डिवाइड, ठीक है। तो हमें देखेंगे कि क्यू के साइड में हमें मिल जाएगा y का फंक्शन, यानी कि क्या है, बर्नौलीज इक्वेशन है। तो हम y का, y की का फंक्शन जो है, आई मीन जो y का फंक्शन है वो हटाने का कोशिश करेंगे, जो कि है y क्यू। तो हटाने पे मिल जाएगा, हम पूरे इक्वेशन को क्या करेंगे उसे डिवाइड कर देंगे, तो इतना मिल जाएगा। अब देखिए हम यहाँ क्या करेंगे कि d d y by d x के बगल में जो भी y का फंक्शन होता है उसको हम लेट कर लेते हैं। हमें यहाँ वन बाई वाई स्क्वायर दिख रहा है, वन बाई वाई स्क्वायर को हम लेट कर लेंगे, ठीक है, और उसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे y के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो मिल जाएगा हमें कुछ इतना है ना, वाई स्क्वायर, देखो वन बाई वाई स्क्वायर है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, वाई पावर माइनस, देखिए एक मिनट, हम इसको क्या लिख सकते हैं, ऊपर ले आके वाई पावर माइनस टू लिख सकते हैं। फिर इसको हम आसानी से डिफ्रेंशिएट कर कर सकते हैं, जो कि हमने यहाँ किया है, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका minus two into y power minus two minus one, फिर चेन रूल अप्लाई करके d y by d x भी लगा देंगे, इधर d t by d x होगा। कुल मिलाकर हमें सॉल्व करके इतना मिल जाएगा। फिर सारा वैल्यू हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे। तो पुट करने पे हमें देखिए क्या मिलेगा। देखिए हमने क्या किया कि जो वन बाई वाई स्क्वायर लिया था हम इसमें यहाँ पुट कर दिया, और ये जो वैल्यू यहाँ से निकालते ये भी पुट कर दिया। पुट करने पे हमें इतना मिल गया है। फिर यहाँ से हम क्या करेंगे, माइनस से पूरे क्वेश्चन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें इतना मिल जाएगा। फिर इसको हम इस वाले क्वेश्चन से जो फॉर्मेट होता है टी टी पर लीनियर है ना, तो टी के फॉर्मेट वाले से कंपेयर कर देंगे तो पी का वैल्यू मिल जाएगा और क्यू का वैल्यू मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे, e power integration of P d x होता है ना, पी का वैल्यू पुट कर देंगे जो कि हमने निकाला था minus two x cube upon one plus x cube, one plus x square है, सॉरी यहाँ पर गलती से क्यूब लिख दिया गया, ये वन प्लस एक्स स्क्वायर के ऊपर भी क्या था है ना, वन प्लस एक्स स्क्वायर आपको दिख रहा होगा, ठीक है, यहाँ भी वन प्लस एक्स स्क्वायर दिख रहा है आपको, तो क्यू का value one plus x square ही गलती से लिख दिया गया है, ठीक है। तो हाँ यहाँ पर हम पुट कर देंगे पी का value minus two x upon one plus x square, इसको हम करेंगे अगर इंटीग्रेट तो माइनस बाहर ले आएंगे, integration of two x by one plus x square को करेंगे इंटीग्रेट तो मिल जाएगा हमें log one plus x square. तो देखिए यहाँ पर माइनस को हम ले जाएंगे वन प्लस एक्स स्क्वायर पे, ठीक है, ये और लॉग क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मिल जाएगा हमें one plus x square power minus one, और इसको चाहे तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं one one by one plus x square लिख सकते हैं। अब हम आगे जनरल solution निकालेंगे, जिस पर इक्वेशन लीनियर हो रहा था उसे हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं, हमने यहाँ किया है is equal to Q into I F करते हैं, क्यू का वैल्यू यहाँ पुट कर दिया है minus two x cube upon one plus x square, इधर इंटीग्रेटिंग फैक्टर का वैल्यू पुट कर दिया, आगे हम सॉल्व करेंगे, माइनस टू को हम क्या करेंगे बाहर ले आएंगे, बच जाएगा हमें एक्स क्यूब। अब देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर और इधर वन प्लस एक्स स्क्वायर दोनों गुना करेंगे तो पावर टू हो जाएगा ना, दो है ना इसलिए। अब देखिए यहाँ से हम वन प्लस एक्स स्क्वायर को लेट करेंगे, जेड मान लेते हैं, उसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो मिल जाएगा हमें इधर टू एक्स, इधर मिल जाएगा डी जेड बाई एक्स, सारा वैल्यू हम पुट कर देंगे वापस इसमें तो हमें ये वाला इक्वेशन मिल जाएगा। फिर यहाँ से हम आसानी से देखिए टू तो टू पहले तो कैंसिल हो जाएगा, या फिर चाहे तो बाहर निकाल के हम ऐसे भी लिख सकते हैं, अगले स्टेप में तो वैसे भी कैंसिल होना ही है। Z minus one upon z square को हम सेपरेट करेंगे, ठीक है, फिर सेपरेट करके हम इंटीग्रेट करेंगे, सेपरेट करके, ठीक है। तो सेपरेट करके इंटीग्रेट करने पे हमें मिल जाएगा कुल इतना, ठीक है। फिर हम आगे इसको दोनों साइड का जो टर्म है वो लिख देंगे। लेफ्ट साइड का टर्म था, अ, one by y square into one plus x square, right side term अभी हमने निकाला है, पुट कर देंगे, ठीक है। राइट साइड से हम इतना है ना और इतना, इतना को हम इतना भी लिख सकते हैं। कैसे पूछिए, जेड का power minus two plus one है ना, माइनस टू प्लस वन, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना इससे। और नीचे में जो है माइनस टू क्या है, माइनस टू प्लस वन होगा, ठीक है, तो उसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर हम इसको, ए, ए, एक साथ लिखेंगे तो माइनस वन बाई जेड होगा, जो कि हमने यहाँ लिखा है कि दिक्कत तो कुछ नहीं होगा, प्लस सी प्लस सी, ठीक है। आगे चलते हैं, अब हम देखिए इसको आगे सॉल्व करेंगे। ये जो इधर दिख रहा है minus log x, x square, इधर भी माइनस वन बाई जेड दिख रहा है, इसको हम क्या करेंगे, पहले तो जेड का वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। जेड का वैल्यू हम लोग लिए थे क्या, वो पुट कर देंगे। जेड का वैल्यू हम लोग क्या लिए थे, वन प्लस एक्स स्क्वायर ना, तो पुट करेंगे वापस z equal to one plus x square, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पुट किए हैं z equal to one plus x square यहाँ पुट कर दिए हैं, ठीक है। और क्या किए हैं कि सब ये दोनों टर्म को हम लेफ्ट साइड ले आ गए हैं, तो सब क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, इसलिए इक्वल टू सी हमारा क्या सोल्यूशन हो गया है।
तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।